आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पश्चात भी भारत में भ्रष्टाचार की समस्या मौजूद है, चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस, हर पार्टी भ्रष्टाचार में शामिल है। जो बीजेपी यह बोलकर सत्ता में आई थी,
ये काला धन वापस आना चाहिए, ये चोर लुटेरों से एक एक रुपया वापस लेना चाहिए। इस रुपयों पर जनता का अधिकार है कि नहीं है? ये रुपया जनता के काम आना चाहिए। अरे एक बार ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना, उतने भी हम रुपये ले आए ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में पंद्रह बीस लाख रुपया यूं ही मिल जाएगा। कितने रुपये?
उसी के शासन में विदेशों में black Money बढ़ गया है। बंगाल में जिस तरह नोटों के ढेर मिले हैं, यह कोई नई बात नहीं है। हमारे नेताओं की देश सेवा के ऐसे अनेक उदाहरण हैं। आइए जानते हैं विस्तार से इस टॉपिक के विषय में।
Corrupt political party in the world. The graphics plate in the post claimed this to be a BBC survey. It listed out top 10 corrupt political parties in the world 2017. It shows that the BJP tops the corruption chart. Next comes the
आज से 60 साल पहले समाज सुधारक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और प्रसिद्ध गांधीवादी विनोबा भावे ने कहा था, भारत में भ्रष्टाचार शिष्टाचार बनता जा रहा है। और अब वही corruption देश के सिस्टम में ऐसी कर्टसी बन चुका है जिसके लाख इलाज के बावजूद भारत भ्रष्टाचार के पैमाने में एशिया में नंबर वन बना हुआ है।
The most basic form of corruption is the practice of giving and taking bribes. A traffic policeman taking a bribe to allow a rule breaker to go scot-free also endangers lives of innocent pedestrians.
Bharat में भ्रष्टाचार एक ऐसा मुद्दा है जो केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारी एजेंसियों की अर्थव्यवस्था को कई तरह से प्रभावित करता है। 2005 ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के अध्ययन में पता चला कि बासठ परसेंट से अधिक भारतीयों को किसी न किसी सरकारी अधिकारी को नौकरी दिलाने के लिए रिश्वत दी। 2008 में एक रिपोर्ट से पता चला कि 92 परसेंट भारतीयों को सार्वजनिक सेवा प्राप्त करने के लिए रिश्वत देनी पड़ती है और 2021 के भ्रष्टाचार सूचकांक में भारत की रैंक 85 है, जो बताता है कि भारत में कितना अधिक भ्रष्टाचार है। स्विस बैंकों में तीस हज़ार करोड़ रुपए जमा हैं और इनमें 2014 के मुकाबले 50 परसेंट की वृद्धि हुई है, जो सरकार की नाकामी को दिखाता है। ये फैक्ट्स आप भी चेक कर सकते हैं। भारत के सबसे बड़े घोटालों में 2010 राष्ट्रमंडल खेलों में सत्तर हज़ार करोड़, कोयला खनन घोटाले में एक पॉइंट छियासी लाख करोड़, वोट के लिए नकद घोटाले और इन घोटालों के पीछे कहीं ना कहीं हमारे नेताओं का हाथ रहा है। यह काला धन नशीली दवाओं के व्यापार, आतंकवाद, भ्रष्टाचार, इन सभी अवैध गतिविधियों में प्रयोग होता है। भ्रष्टाचार और काले धन की समस्या को समाप्त करने के लिए भारत में कुछ कानूनों का निर्माण हुआ है, जैसे भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी, बेनामी अधिनियम उन्नीस सौ अठासी, धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो। भारत में कितनी भी बड़ी रिश्वत या घोटाला हो, सज़ा सिर्फ छः महीने से लेकर सात साल तक होती है, जो कानून की एक कमजोरी है। काले धन पर रोक लगाने के लिए भारत सरकार ने काला धन और कर विधेयक 2015 विधेयक लागू किया था, लेकिन उसका प्रभाव अभी तक तो दिखाई नहीं दे रहा। जो देश कम भ्रष्ट हैं, जैसे जापान, सिंगापुर, जर्मनी में ज़्यादा विकास दर है। भारत को भी कानून मजबूत बनाने की आवश्यकता है ताकि देश की भ्रष्टाचार, गरीबी से आज़ादी मिल सके। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।